Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सभी का स्वागत है रीजनिंग के स्पेशल क्रैश कोर्स क्लास में। आज जो है रीजनिंग का टॉपिक टू है और टॉपिक टू में हम लोग जो है पढ़ने वाले हैं जो कि इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। वेन डायग्राम के माध्यम से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में और आपको रिलेशन बताना होता है, समझ गए। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से जहाँ पे जो है स्टूडेंट को थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, उनको लगता है कभी वन आंसर होगा कभी टू आंसर होगा, ये वाला सिचुएशन बना होता है। बट इस वीडियो के बाद ये सारे जो आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे, समझ रहे हैं। क्योंकि आपको मैं फिर वापस से बता रहा हूं कि रीजनिंग में सिर्फ यही दस टॉपिक्स हैं जो मैं आपको आने वाले दस दिन में कंप्लीट करवाने वाला हूं। जो एक बार अगर आप इसको अच्छे से कर लिए तो फिर आपका हर एक क्वेश्चन रीजनिंग में बनेगा और वो भी स्पीड में बनेगा, समझ गए। तो टेन डेज में आपका टेन टॉपिक्स कंप्लीट करवा कर उसके बाद रीजनिंग का जो है आपका पूरा प्रैक्टिस से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का करवाएंगे, समझ गए। तो स्टार्ट किया जाए अपना क्लास। और आज इस क्लास के खत्म होते होते तक आप इस टाइप के क्वेश्चंस को दो से पाँच सेकंड में बहुत इजीली आप बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और देखिए जिन लोगों को इस टाइप के क्वेश्चंस पहले से आते हैं उनका जो है आज एक तरह से समझिए रिवीजन टेस्ट हो जाएगा। ओके, रिवीजन टेस्ट हो जाएगा और वो उसको इस तरीके से इस वीडियो को लेंगे। और जिनको जो लोग न्यू हैं इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए तो उनको डेफिनेटली है कि आज सीख कर ही वो जाएंगे और लास्ट क्वेश्चन होते होते तक आप भी जो है स्पीड में आंसर देने लगेंगे। तो उम्मीद है कि पहले क्वेश्चन का आंसर जिन लोगों को आता था उनका आंसर आ चुका होगा। अब हम समझते हैं कि बनाते कैसे हैं। देखिए देखिए ये बेसिकली क्या है आपका इस टाइप का क्वेश्चन पूछने का मकसद क्या होता है। देखिए क्योंकि आप देखिए आप कोई भी बड़े से लेवल का एग्जाम अगर देंगे तो उसमें इस टाइप का क्वेश्चन रहता है। इस क्वेश्चन को पूछने से पूछने के लिए जो एग्जामिनर का जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो क्या होता है कि आपको ये डिसीजन लेने आता हो, ये इतना समझ तो आपके अंदर होना चाहिए कि किसको कहाँ पे अच्छे जगह से आप कैटेगराइज कर सके। मानिए कि यहाँ पर जो है अच्छे लोगों का ग्रुप है और यहाँ पर बुरे लोगों का ग्रुप है और यहाँ पर न्यूट्रल लोगों का ग्रुप है, जहाँ पर अच्छे भी हैं और जहाँ पर बुरे भी हैं। तो अगर मान के चलिए कि कोई नया मतलब आपके सामने एक आदमी आता है और ये बहुत अच्छा है, अब अच्छे आदमी को आप अगर बुरे ग्रुप में डाल देंगे तो ये भी खराब हो जाएगा। अगर आप खराब आदमी को अगर अच्छे के ग्रुप में डालेंगे तो डेफिनेटली वो अच्छा हो जाएगा, लेकिन हो ये भी सकता है कि वो खराब आदमी कहीं अच्छे आदमी को खराब ना कर दे, ये भी हो सकता है। तो बेसिकली इस टाइप के क्वेश्चंस का पूछने का मकसद क्या होता है कि आप जो है किसी चीज़ को कितने अच्छे से रिलेशन आप कर सकते हैं फिगर के माध्यम से, ये पूछने का मेन मोटिव होता है। अब देखिए यहाँ पर ब्रिंजल है, यहाँ मीट है, यहाँ वेजिटेबल है। अब आप मुझे बताइए कि ये हो गया पूरा वेजिटेबल, ये क्या हो गया, वेजिटेबल हो गया पूरा। अब ये जो ब्रिंजल है जिसका मतलब होता है हिंदी में बैगन, अब बैगन जो है क्या है, बैगन सब्जी है, वेजिटेबल है, तो आप इसको कहाँ रखेंगे, वेजिटेबल के ग्रुप में रखेंगे। जो मीट है ये अलग ग्रुप में रखेंगे क्योंकि ये नॉनवेज हो गया और ये वेज वाले आइटम हो गया। तो फिगर क्या आपका बनेगा, अब देखिए आप अपने समझ बुद्धि से जो है इसका आंसर निकाल लिए कि ये हो गया आपका वेजिटेबल, वेजिटेबल के अंदर में आ गया आपका ब्रिंजल, और ये जो मीट है इसको आपने साइड में कैटेगराइज कर दिया। तो यहाँ आंसर क्या होगा, थ्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से हम लोग और अच्छे से समझ पाएंगे। अब आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है काऊ, एनिमल्स और गोट। अब आप देखिए इसका आंसर आप लोगों का आया, चलिए साथ में देते हैं आंसर। अब आप देखिए कि ये आपका हो गया एनिमल। अब मुझे आप बताइए काऊ क्या है, काऊ एनिमल ही है तो हम एनिमल के ग्रुप में डाल दिए। गोट क्या है, गोट भी एनिमल है तो हम इसको भी इस ग्रुप में डाल दिए। तो आंसर हमारा क्या बनेगा, यहाँ भी वन बनेगा। समझ रहे हैं कि इस टाइप से हम लोग कैटेगराइज करते हैं। बस इस, इस टॉपिक में इसी टाइप का क्वेश्चन आता है और इतना ही लॉजिक लगाना होता है। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन आया हुआ है। अब यहाँ पे मतलब और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका। जैसे पीजन है, बर्ड है और यहाँ पर आपका डॉग्स है। अब आप मुझे बताइए, ये हो गया बर्ड, ठीक है, यहाँ पर है पीजन, ये मान के चलिए बर्ड का ग्रुप है, यहाँ पीजन है और यहाँ डॉग है। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि बर्ड को आप कहाँ रखेंगे तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा, इसका सही जगह कहाँ है। तो ये देखिए बर्ड है और इसको किसका ग्रुप कहाँ है, यहाँ है, क्योंकि पीजन का मतलब होता है कबूतर और कबूतर बर्ड की कैटेगरी में आता है, तो आप इसको यहाँ डाल दिए। अब ये हो गया आपका डॉग यानी कि कुत्ता, ये हो गया आपका एनिमल, तो ये अलग कैटेगरी का है, इसको हम बाहर निकाल दिए। तो आपका आंसर क्या होगा, ये होगा आपका बर्ड, इसके अंदर में आ गया पीजन और ये हो गया आपका डॉग। हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन होगा। समझ में आ रहा है? कुछ दिमाग के अंदर जो चल रहा है, आपके अंदर जो खलबली मचा हुआ है वो कुछ शांत हो रहा है आपका। चलिए नेक्स्ट देखिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ से और समझ में आएगा हम लोगों को। दिया हुआ है टेबल, चेयर और फर्नीचर। अब आप खुद समझिए, टेबल और चेयर, यहाँ है फर्नीचर, तो हम देखें सुप्रीमो कौन है, फर्नीचर। ये टेबल का सही जगह कहाँ होगा, फर्नीचर के अंदर में ही होगा, और चेयर का कहाँ होगा, ये भी इसके अंदर में होगा। समझ रहे हैं, कहने का मतलब क्या है कि ये हो गया फर्नीचर, उसके अंदर में कौन सा ग्रुप आने वाला है, टेबल आएगा, और उसके अंदर में कौन आएगा, आपका चेयर आएगा। ये इसको हम बैठा दिए, आंसर क्या होगा, थर्ड होगा। अब आप उम्मीद है कि जिसको आ रहा है जिसको नहीं आ रहा है, दोनों को अब आंसर सेम टाइम पे आएगा। इतना तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया और इतना भी बुद्धू आप हैं नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर अब आपका नेक्स्ट आ चुका है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि यहाँ पीपल है, यहाँ वुमेन है और यहाँ मदर है। अब यहाँ क्या होगा आंसर, <clears throat> तो देखिए <clears throat> क्या होगा, ये हो गया कैटेगरी किसका, ये हो जाएगा लोगों का, यानी कि पीपल का जो है ये आपका कैटेगरी है, ये हो गया पीपल, लोग। अब लोग के अंदर में यहाँ पर लोग जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो उसमें ना पुरुष होता है और न ही महिला होती हैं, लोग तो लोग होते हैं। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे लोग कहीं खड़े हैं, बहुत सारे लोग एक साथ भीड़ में खड़े हैं। आप जब घर पे गए और लोगों, आप अपने घर पे जाके अपने पेरेंट्स को बोले कि माँ देखो सामने ना बहुत सारे लोग खड़े हैं। अब आप थोड़ी ना मेंशन कीजिएगा मम्मी वहाँ पर बहुत सारे लोग ना लड़के भी खड़े हैं, लड़कियाँ भी खड़ी हैं, बूढ़े भी खड़े हैं, ये सब तो नहीं बोलिएगा ना। ऑब्वियसली बात है कि आप लोग ही बोलिएगा, तो इसीलिए लोग के अंदर में सब आ जाएंगे। तो लोग है, उसके बाद क्या आएगा, वोमेन आएगा, ठीक है, क्योंकि वोमेन भी लोग ही हैं, पीपल हैं। अब आप देखिए यहाँ पर वोमेन है और मदर है, तो ऑब्वियस सी बात है जो भी मदर होगी, जो भी माँ होगी, वो सभी माँ तो वोमेन ही होगी, औरत ही होगी ना। तो अब ये इसके अंदर में आ जाएगी। तो यहाँ पे आंसर क्या आपका बनेगा, ऑप्शन नंबर टू आपका बनेगा। समझ में आया कि ये हो गए लोग, लोग के अंदर में औरत और औरत के अंदर में माँ, मदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर आपका क्या दिया हुआ है, अब यहाँ क्या होगा, इसको बनाइए आप लोग। ह्यूमन बीइंग है, बॉय है और गर्ल है। अब ये भी आपका सेम ही कॉन्सेप्ट पे है कि ह्यूमन बीइंग तो लड़का और लड़की दोनों ही होते हैं, तो ये हो जाएगा लड़का और ये हो जाएगा लड़की। अब हम ये नहीं इस फिगर को बना सकते हैं कि ये हो जाएंगे ह्यूमन बीइंग, ये हो जाएंगे लड़का और इसके अंदर में लड़की, ये नहीं होगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो थोड़ा सा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। अब आप मुझे बताइए कि ठीक है, ये तो ह्यूमन बीइंग हो गया, उसके अंदर में लड़का आ गया। अब लड़का का जेंडर अलग है, लड़की का जेंडर अलग है, कि क्या आप सेम ही जेंडर करवा दीजिएगा दोनों का? नहीं ना करवाइएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि लड़का ये हो जाएगा आपका, लड़का क्या होगा, ये होगा ह्यूमन, ये होगा लड़का, ये होगा लड़की, दोनों अलग अलग होंगे, लेकिन हैं तो दोनों ह्यूमन बीइंग के कैटेगरी में ही। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अब देखिए यहां से आपका और तगड़े वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चाइना, इंडिया और एशिया, हम इसमें सबसे बड़ा, और देखिए यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर आपका जो है सबसे बड़ा पहले कौन आता है, हम पहले उसको देखते हैं। अब चाइना में, इंडिया में और एशिया में हम ये तो समझ गए कि ये हो गया पूरा एशिया। अब एशिया के अंदर में आपका चाइना भी आता है और एशिया के अंदर में आपका इंडिया भी आता है, यही तो हो गया ना आपका, समझ गए, यही हो गया आपका। तो चाइना के अंडर में आपका इंडिया भी आया और सॉरी एशिया के अंडर में आपका चाइना भी आ गया और एशिया भी आ गया। तो जब भी, भी आपके सामने ये तीन टाइप के क्वेश्चन आए, और देखिए इस पैटर्न का क्वेश्चन ना 1997 से लेकर अभी तक पूछा जा रहा है आपके एग्जाम में, समझ गए। कोई सा भी पेपर उठा लीजिए, क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसका, इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है जो कल मैं आपको बताने वाला हूँ, आजकल उस पर भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसके बाद आपको डायरेक्ट उसी क्वेश्चन पे ले जाएंगे आपको, ठीक है, कल के वीडियो में। तो देखिए ये आपका हो गया एशिया, ये हो गया चाइना, ये हो गया आपका इंडिया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अब देखिए टेब ट्रेन है, ओके, क्या दिया हुआ है आपका, ट्रेन, चेयर और आपका स्कूल दिया हुआ है, ठीक है। अब आप समझिए यहाँ क्या होगा। ये देखिए ट्रेन का तो भाई अलग कैटेगरी है, हम लोग ऐसे बनाएंगे। सबसे पहले जब भी हमारे सामने क्वेश्चन आएगा हमारा अप्रोच ऐसा होना चाहिए, हम ऐसे बनाएंगे सोचकर, अरे यार ट्रेन का तो ये कैटेगरी है, चेयर भी ट्रेन में नहीं आ सकता है, और स्कूल है, स्कूल अलग ही का है, तो हम यहाँ पर जो है ये हो सकता है। अब देखिए ये आपका जो है नहीं, और देखिए और इसको एक फिगर आप और बना सकते हैं, ये हम सोचें। फिर हमने सोचा कि अरे यार स्कूल के अंदर में तो चेयर होता ही होता है, तो ऐसा बन जाएगा और ये हो जाएगा आपका ट्रेन। अब स्कूल के अंदर ट्रेन थोड़ी ना आप ले जाइएगा आप, ठीक है, <laughs> उसका तो अलग ही रूट है। तो ये हो जाएगा आपका स्कूल, और स्कूल के अंदर में क्या आएगा आपका चेयर आ जाएगा, और चेयर जो है और यहाँ पर आपका हो जाएगा ट्रेन। देखिए ये वाला आपका एक फिगर बनेगा। लेकिन साथ में कुछ स्टूडेंट ये भी सोच रहे होंगे कि ट्रेन ये हो गया सर, चेयर हो गया और स्कूल हो गया। अब ये भी आप सोच सकते हैं, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ जब स्कूल खुला है तो स्कूल में बच्चा भी है, ये अंडरस्टूड चीज़ होगा, टीचर भी अंडरस्टूड चीज़ होगा, टेबल चेयर भी ये अंडरस्टूड चीज़ है। अगर ये सब है ही नहीं तो फिर हम स्कूल का है बोल रहे हैं, फिर हम लोग उसको तो कुछ भी बोल सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर आपको इस टाइप से भी सोचना होगा, समझ गए आप। ये नहीं सोचेंगे कि ये ट्रेन, ये चेयर और ये स्कूल। जब स्कूल बोल रहा है तो स्कूल के अंदर जब अगर स्कूल को बनाना है तो उसमें क्या-क्या चाहिए, टीचर चाहिए, उसमें चिल्ड्रेन चाहिए, उसमें बेंच चाहिए, उसमें टेबल चाहिए, मास्टर को बैठने के लिए चेयर चाहिए, है कि नहीं। तो इसीलिए यहाँ पर ये हो जाएगा स्कूल, ये हो जाएगा चेयर और ये हो जाएगा आपका ट्रेन। अब कुछ स्टूडेंट ये भी सोच रहे होंगे कि सर ये ज़रूरी तो नहीं है कि सभी स्कूल के अंदर में आप चेयर लगा दें। तो आप अगर चेयर, अगर, अगर आप जो है अगर ये फिगर बनाइएगा कि ये हो गया स्कूल और यहाँ हाफ में ले लेते हैं सर कि चेयर, कि मतलब मान के चलिए कुछ चेयर स्कूल में है, तो क्या आपके सामने कोई फिगर है ऐसा? नहीं है, कोई फिगर है ही नहीं। तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट क्या होगा, ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा आपका स्कूल, उसके अंदर चेयर और यहाँ हो गया आपका ट्रेन। समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ग्रेजुएट है, डॉक्टर्स है, प्रोफेसर है। अब क्या होगा? <clears throat> अब देखिए यहाँ पर डॉक्टर्स है, प्रोफेसर है और यहाँ ग्रेजुएट है। मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, आप छोटा सा सिंपल सा जवाब दीजिए। मान के चलिए कि आपके किसी फ्रेंड का, आपके किसी फ्रेंड का जो है जॉब लग जाता है किसमें, एसएससी में। एसएससी में आपका जॉब लग जाता है किसी फ्रेंड का, समझ गए। तो क्या सामने वाला आदमी आपसे पूछेगा कि भाई तुम ग्रेजुएट हो? अरे भाई एसएससी का तो है ही वहां पर कि अगर सीजीएल में है, अगर अच्छी, आ, सीजीएल वाले पोस्ट में तो ग्रेजुएशन तो होना चाहिए।
या अगर समझ रहे हैं बात को, उसी तरीके से आप बताइए कि कोई आदमी अगर डॉक्टर बनेगा या प्रोफेसर बनेगा तो ये तो अंडरस्टूड चीज़ है कि वो ग्रेजुएट होगा, इसीलिए ये आपका ग्रेजुएट हो जाएगा जो सबसे बड़ा होगा और इसके अंदर में आपका डॉक्टर हो जाएगा। समझ गए कि सभी ऑब्वियसली बात है कि डॉक्टर तो आपका ग्रेजुएट होगा ही होगा, प्रोफेसर आपका ग्रेजुएट होगा ही होगा, है या नहीं? तो ये हो गया आपका ग्रेजुएट्स, ये हो गया आपका डॉक्टर। अब देखिए ये भी तो हो सकता है ना कि कुछ डॉक्टर जो हैं प्रोफेसर हो सकते हैं, तो ये वाला फिगर बनेगा। समझ रहे हैं बात को कि ये हो जाएगा आपका ग्रेजुएट, ये हो जाएगा आपका डॉक्टर और ये हो जाएगा आपका प्रोफेसर। क्योंकि ये पॉसिबल है ना कि कुछ ऐसा हो सकता है ना कि कोई डॉक्टर है वो पार्ट टाइम में प्रोफेसर का जॉब कर रहा है, या कोई प्रोफेसर है वो रात में डॉक्टरी कर रहा है, तो इसीलिए ये वाला फिगर आपका बनेगा ज़्यादा अप्रोप्रिएट। समझ गए? तो ये बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्रिकेट प्लेयर, क्रिकेट प्लेयर्स और स्टूडेंट दिया हुआ है। अब इसको बनाइए आपकी क्या होगा, क्रिकेट प्लेयर्स एंड स्टूडेंट क्या होगा। अब देखिए यहां पर आपका क्या बनेगा, ये हो जाएगा क्रिकेट, ये हो जाएगा प्लेयर्स और ये हो जाएगा आपका स्टूडेंट। समझ गए? या आप ये कर सकते हैं कि ये हो जाएगा आपका क्रिकेट, ऐसे आप सोचिए कि क्रिकेट ये हो गया, समझ गए। अब देखिए सबसे बेस्ट यहाँ पर सबसे हेडिंग आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं हो, ये देखिए ये हो गया आपका प्लेयर्स। प्लेयर्स जो हैं क्रिकेट के भी हो सकते हैं, प्लेयर जो हैं फुटबॉल के भी हो सकते हैं। हम ये तो नहीं कह सकते ना कि ये सारे प्लेयर क्रिकेट में ही आएंगे, ऐसा तो है ही नहीं। यहाँ पर स्पेसिफिक तो नहीं दिया हुआ है आपका कि आप जो है क्रिकेट के प्लेयर ही हैं, ऐसा भी नहीं है। तो ये हो जाएगा आपका प्लेयर, और कुछ प्लेयर जो हैं क्रिकेट भी हैं, समझ रहे हैं, कुछ प्लेयर क्या हैं क्रिकेट भी हैं। अब जो है क्रिकेट के भी हैं और ये हो जाएगा आपका स्टूडेंट। अब स्टूडेंट जो है प्लेयर भी है हो सकता है और वो क्रिकेट का भी प्लेयर हो सकता है। तो फिगर क्या आपका बनेगा, ऑप्शन नंबर वन बनेगा। समझ में आया? एक बार और समझा दें कि ये हो जाएगा आपका प्लेयर, कुछ प्लेयर जो हैं क्रिकेट के भी हैं, समझ गए। और जो ये वाला फिगर हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट जो है, जो स्टूडेंट यहाँ पर है वो प्लेयर भी हो सकता है ना। आप ही स्टूडेंट हैं तो क्या आप खेल नहीं सकते हैं? प्लेयर हो सकते हैं, क्रिकेट के भी प्लेयर हो सकते हैं। तो ये आपका ये वाला बनेगा, समझ गए। तो ये रहा आपका टॉपिक टू, और यहाँ पर हमने आज एसएससी का जो आने वाला जो टेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसमें का टॉपिक टू जो है हमने कंप्लीट कर लिया है। और इसी का जो आजकल एडवांस वर्जन आता है वो मैं आपको कल के टॉपिक में बताने वाला हूँ। तो टॉपिक थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रहा हूँ ना, अगर मुझे लगा कि मुझे दस टॉपिक से ज़्यादा टॉपिक बताना चाहिए तो मैं फिफ्टीन टॉपिक्स करूँगा, लेकिन इसका प्लेलिस्ट तो आपको बनाकर आपका लाइफ टाइम के लिए आपको दे देंगे कि आराम से आप देखते रहिए वहाँ पर, समझ गए। तो कल आपसे मिलेंगे टॉपिक टू में, तब तक के लिए आप मुझे अलविदा कहें और आप लोग अपना पढ़ाई करते रहें। तो कल मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.